दोस्तों, क्या hardik pandya का टीम इंडिया से परमानेंट पत्ता कट चुका है? क्या रोहित को जो हथियार हार्दिक को बाहर करने के लिए चाहिए था वो मिल गया है? जी हाँ दोस्तों, ये मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ उसकी एक वजह नहीं है, बहुत वजह है, परंतु अब जो रोहित ने खुल के ऐलान किया उसको देखते हुए अब हार्दिक टीम से परमानेंट बाहर दिख रहे हैं। दोस्तों, आपको दिखाए पूरी रिपोर्ट, उससे पहले मैं आपके सामने एक सवाल का जवाब चाहता हूं, नीचे comment करके जरूर बताना। साथ ही Rohit Sharma को एक बेहतरीन कप्तान मानते हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है शिवम दुबे और हार्दिक में किसको वर्ल्ड कप में मौका मिलना चाहिए, comment करके जरूर बताएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हार्दिक और रोहित का संघर्ष काफी समय से चल रहा है, परंतु हाल में गंभीर तब हुआ जब रोहित को मुंबई इंडियन की कप्तानी से हटाया गया और हार्दिक को कप्तान बनाया गया, वो भी रोहित से बिना कोई सलाह लिए बगैर। दोस्तों, उससे पहले अगर रिपोर्ट की माने तो मुंबई इंडियन खेमे ने हार्दिक से कहा था आप इस साल प्लेयर के रूप में शामिल हो जाओ, नेक्स्ट ईयर आपको कप्तान बना दिया जाएगा, परंतु हार्दिक नहीं माने और कप्तानी की शर्त राखी। बस यही बात रोहित के दिल को छू गई। फिर जब रोहित का मौका लगा, दोस्तों रोहित पिछले दो साल से कोई टी ट्वेंटी मैच नहीं खेले, परंतु सिर्फ इसी कारण अफगानिस्तान सीरीज में हिस्सा लिए और हार्दिक को चोट का हवाला दिया और टीम से बाहर। और जब कल अफगानिस्तान से जीत के बाद शिवम दुबे के बारे में सवाल किया गया, उनसे कहा गया दुबे को आप वर्ल्ड कप में देखना चाहते हैं, तो उनका जवाब था कि टीम में शिवम दुबे को देखना नहीं चाहते, बल्कि वो टीम में अब परमानेंट खिलाड़ी है। उनमें युवराज पाजी की झलक है, ऐसा टैलेंट बरबर नहीं आता। दोस्तों, बस एक जवाब में ये क्लियर हो गया कि हार्दिक की टाटा बाय बाय हो चुकी है। दोस्तों, आपको क्या लगता है comment करके ज़रूर बताएं। साथ cricket से जुड़ी हर धाकड़ खबर के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आपके पास सबसे पहले खबर पहुंचे। जय हिंद दोस्तों।